इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Klinger Fort Vaginal Capsule कई दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल योनी स्राव का सिंड्रोमिक इलाज के इलाज में किया जाता है. यह infection पैदा करने वाले microorganism के विकास को रोक कर infection से लड़ता है. यह संक्रमन के आगे फैलने से भी रोकता है. Klinger Fort Vaginal Capsule का इस्तेमाल लेबल निर्देशों के अनुसार या आपके डॉक्टर द्वारा सुझाए गए अनुसार किया जाना है. यह दवा केवल योनी पर लगाने के लिए है. आपको इसे लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धुना चाहिए. सबसे अधिक लाब पाने के लिए सोने के समय पर नियमित रूप से इसका इस्तेमाल करना सबसे बहतर है. अगर दवा गलती से आँखो या मूँ के संपर्क में आ जाती है, तो आपको उन्हें तुरंत धोना चाहिए. इस दवा के बहतर असर के लिए इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए चाहिए आप बहतर महसूस कर रहे हों. निर्धारित से अधिक खुराक में इसका इस्तेमाल न करें. क्लिंगे फोर्ट वेजाइनल कैपसूल से कुछ सामानने साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे हलका जलन और लगाई गई जगह पर जलन होना. अगर यह साइड इफेक्ट समय के साथ ठीक नहीं होते हैं, यह स्थिती अधिक खराब होती जा रही है, तो डॉक्टर को सूचित करें. किसी भी तरह की अलजी, यानि की रैशेज, खुजली, सूजन, सांस की कमियादी के मामले में, तुरंट मेडिकल सहायता पाने के लिए कॉल करने की सलाह दी जाती है. इसका उप्योग करने से पहले, अगर आपको कोई बुनियादी बीमारी है या किसी भी स्वास्थि समस्या के लिए दवाएं ले रहे हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं. बाहर से इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं आम तोर पर अन्य दवाओं से प्रभावित नहीं होती हैं, हाला कि अगर आप सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कोई दवा ले रहे हैं, तो यह आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो अपने डॉक्टर से सलाह लें. अगर आपको इस दवा से ग्यात अलजी है, तो आपको इस दवा का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए और अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए. इलाज के दौरान, आपको ठीक होने की रफ्तार को बाने के लिए उचित व्यक्तिगत स्वचता का पालन करना होगा. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.